चुनाव की तारीखों के नजदीक आते ही तमाम कांग्रेस पार्टी के नेता अब अपनी अपनी भूमिकाओं में जुट चुके हैं। कांग्रेस पार्टी हाईकमान की तरफ से तमाम प्रदेश प्रभारियों और प्रदेश अध्यक्षों को गाइडलाइन जारी की जा रही है, क्योंकि जिस तरीके से तमाम विपक्षी दलों के सहयोगी नेता अब इंडिया गठबंधन से अपने पैर पीछे खींचते नजर आ रहे हैं, तो उसी आधार पर अब कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी मजबूत करना चाहती है अपने प्रदेश संगठनों को, क्योंकि जिस आधार पर तमाम सहयोगी दलों पर जीत की हुंकार भरने की कोशिश कर रहे थे राहुल गांधी, उस एकता को करारा झटका लगता हुआ नजर आ रहा है। हाल ही में जिस तरीके से jitu patwari, जो कि मध्य प्रदेश कांग्रेस के नए नवेले अध्यक्ष बनाए गए हैं, उनको जिम्मेदारी दी गई है कि प्रदेश संगठन की तमाम इकाइयों के नेताओं के साथ लगातार सक्रिय रहा जाए। इसी के साथ सक्रिय राजनीति करते हुए देश की राजनीति में परिवर्तन के लिए लगातार ऐसे कदम उठाए जाएं जिससे कांग्रेस पार्टी के प्रति लोगों का व्यवहार जो है वो सकारात्मक हो सके। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे इस पूरे मामले की मॉनिटरिंग कर रहे हैं, उनको जिम्मेदारी दी गई है और इसी आधार पर कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे दिल्ली में बैठकर इस पूरे मामले को देख रहे हैं। हाल ही में जिस तरीके से shivraj singh chouhan के बगावती सुर देखने को मिले थे, उसके बाद jitu patwari लगातार उस मौके को भुनाने की कोशिशें करते नजर आ रहे थे, लेकिन shivraj singh chouhan ने उन तमाम अटकलों को विराम दे दिया था। जिस तरीके से jitu patwari उनके प्रति सहानुभूति नज-, दिखाते नजर आ रहे थे, पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह और कमलनाथ भी उनके सपोर्ट में आ गए थे। इससे ल-, अंदाज लगाया जा रहा था कि क्या भारतीय जनता पार्टी को करारा झटका देते हुए यहाँ पर shivraj singh chouhan कांग्रेस पार्टी का दामन थामेंगे। इस पर विराम अभी लग चुका है, क्योंकि किसी प्रकार की आधिकारिक टिप्पणी यहां से सामने नहीं आई है shivraj singh chauhan की तरफ से। लेकिन क्या अब आगामी वक्त में कांग्रेस पार्टी अपनी सेहत को सुधार पाएगी, क्योंकि तमाम दिग्गज नेताओं को अब लोकसभा चुनाव में उतारने की तैयारियां की जा रही है। इस पर सबकी नजरें बनी हुई हैं। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।